आदनिय द्रग जी मनिपूर की स्तिजी पर देश के ग्रहमत्री सिर्मान अमिक शाह ने कल दो घंटे तक विस्तार्च और बड़े धैरिय से जरती भर्वी राजलीती के बिना सारे विशय को विस्तार्च समझाया सरकार की और देश की चिंता को प्रगटी और उसमें देश की जनता को जागरू करने का भी प्रयास था उसमें इस पूरे सदन की तरब से एक विश्वास का संदेश मनिपूर को पहुंचाने का इरादा था उसमें जन सामाने को सिक्षित करने का भी प्रयास था एक नेक इमानदारी से देश की भलाई के लिए और की समंस्या के लिए रास्ते खोजेना एक प्रयास था लेकिन सिवाय राज लिति कुछ करना नहीं है इसलिए इनौने यही खेल किये सईद्धा किए ए के तषिट मेह होता है कल बैसे विस्तार से अमीद भ्हे ने बताया है मनिपूर में अदालत का एक फैसला आया अब अदालतों में क्या हो रहा है वह हम जानते हैं और उसके पक्ष विपक्ष में जो परिस्तित्या बनी हिंसा का दोर शुरू हो गए और उसमें बहुत परिवारों को मुश्किल हुए अनेक दोने अपने स्वजन भी खोए महिलाओं के सांथ गंबीर अपराद हुआ और यह अपराद अक्षम में है और दोश्यों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने के लिए केंद्र सरकार, राज्य सरकार मिल करके भरपूर प्रयास कर रही है और मैं देश के सभी नागरिकों को आश्वस्त करना चाहता हूँ कि जिस प्रकार चे प्रयास चल रहे हैं माताओं बेहनों बेटियों से कहना चाहता हूँ देश आपके साथ है हम सब मिल करके कोई यह हो या न हो हम सब मिल करके इस चनोती का समाता निका लेंगे वहाँ फिर से सांती की स्थापना होगी मैं मनिपूर के लोगों को विश्वाद दिलाता हूँ कि मनिपूर फिर विकास के रहा पर तेज गरती से आगे बढ़े उसमें कोई प्रयासों में कोर कसर नहीं रहेंगे